दि गोट्स पैलस रेजोर्ट, गंगा फेसिंग रेस्टोरेंट, पार्टी हाउस, डेस्टिनेशन वेडिंग, साड़े 12,000 स्क्वाइर फीट में बिना पिलर बना भव्य हॉल, शांदार समाहरों के लिए शांदार वेन्यू, हर किसी की पहली पसंद, निकट, नानु की नहर, कावड मार्क, सर्धना मेरट, पस्चिम यूपी के मासम में गुलाबी ठंडग खुलने लगी है, इसी के साथ विदेशी परिंदों की चहचाहट से मेरट की हस्तनापूर सैंचुरी गूंजने लगी है, यहां विदेशी पक्षियों का आना शुरू हो गया है, गंगा की कि किनारे और हिमाली की तराई शेत्र होने की कारण विदेशी महमान हर साल सर्धियों में यहां आकर अपना आश्याना बनाते हैं, हर साल सर्धी की दस्तक के साथ ये विदेशी महमान हस्तनपूर वैटलेंड में आकर दिन गुजारते हैं, पक्षि यही मैंटिंग कर अपना परिवार बढ़ाते हैं। लगभग चार महीने रहकर मौसम में गर्माहट आने के साथ ये फिर से वापस अपने वतन लौट जाते हैं। मेरट हसनपुर में गंगा किनारे काफी अच्छा वैटलेंड हैं। इसमें हजारों प्रकार के कीट पनकते हैं। जो इन विदेशी पक्षियों के भोजन का अच्छा स्रोथ हैं। गंगा किनारे ये पक्षी मेरट मुजफवनगर और बिजनोर सहीत पांच जिलो में आते हैं औक्टूबर अंच से चीन, रूस, साइवेरिया और दूसरे देशों में अधिक ठंड पढ़ने लगती है। ये देश बर्फ की चपेट में आ जाते हैं। तो यहां पक्षियों के लिए भोजन की कमी हो जाती है। सर्वाइवल मुश्किल हो जाता है। ऐसे में ये पक्ष अधिक सौंदर ये और भी अनुपन हो जाता है। बता दे हजारों मील का सफर देकर गंगा किनारे पहुचते हैं। ये विदेशी महमान। देखिए इन विदेशी पक्षियों के बारे में DFO लाजेश कुमार का क्या कहना है। जो भी यहां के वेटलेंड्स हैं उनमें मुखे स्पीशीज, स्कीमर्स, स्टार्ग्ड इस तरह की स्पीशीज जो हैं वो दिखाई देनी स्टार्ट होगी हैं। पुछ गीस की प्रजातिया यहां पर दिखाई दी हैं। और आशा करते हैं अगत वर्षों की तरह इनकी सब्सक्राटिय जिसए करते हैं। तो एक देश से ना कहके बहुत युरेशिया के जो उपर के कंट्रीज हैं, सभी कंट्रीज से यहां पर माइग्रेशन होता है और ना केवल उत्तर भारत में इवन ये सेंटल इंडिया तक उसको पार करके भी इस पीशीज कुछ आगे चले जाती है अश्तनापूर में जो वैटलैंड्स हैं, उनको देखने के लिए कोई भी व्यक्ति जो है रेंज कारेले से संपर्ग कर सकता है उनकी देखने के बहा तर उसका लुट्व उठा सकता है बस प्रिकॉशन ये रखनी है कि आप बर्ड्स को जो है उनके हैबिटेट को कोई भी तरह का नुपसान ना करें बाकी ये सुन्दर दिरिश्य है, इसको देखने में काफी अच्छा लगता है और इसको जादा से जादा देखें लोग ताकि और इसको शेयर किया जा सकी इस हबिटेब को हम लोग बचा सकें, यहीं एक प्रियास है अभी के लिए इतना ही हमारी वीडियो उसको जादा से जादा लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले